अब यहाँ पर जैसा कि आप देख रहे थे ऑप्शनल टाइप क्वेश्चन है ना, जो कि पर्सनली बायो के लिए है और ये आपके चार चैप्टर से ये क्वेश्चन है है ना। एक तो आपका जनन से, पोषण से और जो है आपका आनुवंशिकता से और श्वसन से।
श्वसन से
आइए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, कौन सी विधि सही प्रकार से स्वपोषण की विधि है? पहला, अपने हाथों से भोजन पकाना और खाना।
हम्म
स्वपोषण का मतलब ये होता है कि हरे पौधों में प्रकाश संश्लेषण के माध्यम से भोजन बनाना। कौन सा सही है? तो भाई दूसरा सही होगा, है ना।
पहला दूसरा
पहला तो गलत होगा।
हाँ
अरे भाई स्वपोषण मतलब भोजन पकाना खाना, या स्वपोषण नहीं, गलत हो जाएगा।
हाँ नहीं गलत
दूसरा सही है। प्रकाश संश्लेषण क्रिया का अंतिम उत्पाद क्या है? तो मंड। मंड को ही स्टार्च कहते हैं।
हम्म
मंड को ही क्या कहा जाता है? स्टार्च। अब एग्जामिनर क्या करेगा, स्टार्च ही नहीं देता है और बच्चे कहते हैं ये मंड हम कभी सुन सुने नहीं है, कहाँ से लगाए?
हम्म
याद रखना मंड को ही स्टार्च कहा जाता है, ये मंड है ना। आगे देखिए, प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया में CO2, थोड़ा एडजस्ट करिएगा चूंकि इसको एक बच्चे के द्वारा लिखा गया है, है ना। देखिए, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में CO2 की आवश्यकता दर्शाने के लिए किए गए प्रयोगों में प्रयुक्त क्षार कौन सा है, है ना। तो यहाँ पर आ, कौन सा क्षार लिया गया था, CO2 की उपयोग आवश्यकता है इसके लिए।
ये
तो यहाँ पर कौन सा होगा, पोटेशियम हाइड्रोक्साइड होगा या जो है कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। तो यहाँ पोटेशियम हाइड्रोक्साइड होगा।
पोटेशियम
अगला आइए, मानव में मुख गुहिका का वह भाग जो कि इसे श्वसन मार्ग से अलग करता है उसे क्या कहते हैं? होंठ कहते हैं कि तालु कहते हैं?
तालु
बताइए क्या कहते हैं?
तालु
तालु कहते हैं, है ना। अगला क्वेश्चन है, पित्त का निर्माण होता है तो भाई यकृत में होता है, रिपीट हो रहा है, है ना। आंतरिक रस का स्रावण होता है, है ना, तो किसके द्वारा? सीकम द्वारा होता है कि पाइलोरिक ग्रंथियों द्वारा होता है? तो बताइए आंतरिक रस का स्रावण किसके द्वारा होता है?
सीकम
सीकम द्वारा होता है ना। आंतरिक रस का स्रावण जो होता है सीकम द्वारा होता है। अगला, जठर रस में निम्नलिखित में से कौन नहीं पाया जाता है, है ना। अब भाई आगे ऑप्शन है, आइए आते हैं। तो एक मिनट एक मिनट देखिए, ये रहा आपके सामने। तो जठर रस में निम्नलिखित में से कौन नहीं पाया जाता है? तो कौन? अब ऑप्शन है जठर रस में उपस्थित एच सी एल का, अरे सॉरी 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 भाई, रेनिन है और दूसरा ट्रिप्सिन है।
या या है।
ऐसे चार ऑप्शन था, है ना।
ट्रिप्सिन है
तो इन चारों में से आपका कौन नहीं पाया जाता है बताइए?
रेनिन
रेनिन और ट्रिप्सिन, तो इनमें पाया नहीं जाता आपका ट्रिप्सिन जठर रस में नहीं पाया जाता है, है ना।
ट्रिप्सिन
अगला, जठर रस में उपस्थित एच सी एल का प्रमुख कार्य क्या है? तो एच सी एल का क्या है? निष्क्रिय पेप्सिनोजन को सक्रिय करना, भोजन के माध्यम को अम्लीय बनाना रखना, है ना। निष्क्रिय प्रोटीनिन को सक्रिय करना। तो भाई ये सारा है है ना, उपरोक्त सभी होगा। अगला, मनुष्य में मनुष्य में प्रोटीन का पाचन सर्वप्रथम किसमें होता है? तो प्रोटीन का पाचन सर्वप्रथम किसमें होता है?
आमाशय मुख
तो आपका आमाशय में होता है है ना, किसमें होता है? आमाशय में होता है।
आमाशय
अगला, पित्त रस की रासायनिक प्रवृत्ति क्या है? तो पित्त रस की रासायनिक प्रवृत्ति क्या है? अम्लीय की क्षारीय है, बताइए।
क्षारीय
तो पित्त रस की रासायनिक प्रवृत्ति जो होती है क्षारीय होती है।
क्षारीय
वह एंजाइम जो सुक्रोज को ग्लूकोज तथा फ्रक्टोज में बदलता है उसे क्या कहते हैं? सुक्रेज एंजाइम कहते हैं, नाम से ही क्लियर है।
सुक्रेज
रसांकुरों में वसा मतलब वसीय अम्ल एवं ग्लिसरॉल का अवशोषण किसके द्वारा किया जाता है? रुधिर वाहिनियों द्वारा कि जो है आक्षीर वाहिनियों द्वारा, है ना, आक्षीर वाहिनियों द्वारा किसके द्वारा किया जाता है इसमें?
अच्छे अच्छी
तो इसमें किया जाता है आक्षीर वाहिनियों द्वारा किया जाता है, है ना। अब ये शुद्ध हिंदी है भाई। अगले, किस श्वसन से सर्वाधिक ऊर्जा प्राप्त होती है? किण्वन से कि ऑक्सी श्वसन से? तो ऑक्सी श्वसन से सर्वाधिक ऊर्जा छः सौ छः सौ तिहत्तर किलो कैलोरी या जो है आ, कितना एटीपी, अड़तीस एटीपी है ना, एनर्जी प्राप्त होती है।
अड़तीस एटीपी
अगले आते हैं फोर्टीन नंबर क्वेश्चन। देखिए, अल्कोहल का निर्माण होता है, तो अल्कोहल का निर्माण कहाँ पर होता है? किण्वन में होता है कि ऑक्सी श्वसन में होता है, किसमें होता है बताइए। तो अल्कोहल का निर्माण जो होता है आपका किण्वन में होता है।
किण्वन
अगला, निम्नलिखित में से क्रेब्स चक्र का क्रिया स्थल क्या है, है ना। तो क्रेब्स चक्र का जो क्रिया स्थल होता है यानी क्रेब्स चक्र होता किसमें है, है ना, तो ये माइटोकॉन्ड्रिया का आधार द्रव्य में, माइटोकॉन्ड्रिया के आधार द्रव्य में ही क्रेब्स साइकिल होता है।
माइटोकॉन्ड्रिया
अगला, रंध्रों में द्वार कोशिकाओं की संख्या कितनी होती है?
दो
तो रंध्रों में जो द्वार कोशिकाओं की संख्या होती है वो दो होती है।
दो
अगला देखिएगा, मनुष्य के नासा मार्ग से अंदर आने वाली वायु के ताप एवं नली नियम के कार्य में सहायक झिल्ली है, है ना, कौन सहायक झिल्ली है? तो यहाँ पर श्लेष्म कला, है ना।
श्लेष कला
अगला है, श्वास नली की लंबाई कितनी होती है? तो श्वास नली जो होती है जिसको ट्रैकिया भी कहते हैं वो होती है कितनी होती है?
दस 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 से बारह
दस से बारह सेंटीमीटर होती है। मनुष्य की श्वास नली की दीवार में होती है सी आकार की उपास्थि या ओ आकार की उपास्थि, बताइए किस आकार की उपास्थि होती है श्वास नली में, है ना।
सी
तो इसमें सी आकार की उपास्थि तो ऐसे चार ऑप्शन रहेगा वहाँ पर, दो नहीं रहेगा, ये तो दो लिखा गया है जल्दी के लिए। आगे, फुफ्फुस गुहा में भरे तरल का मुख्य कार्य क्या है, है ना, फेफड़ों की सुरक्षा, फुफ्फुसीय फुफ्फुसावरण को नम एवं चिकना बनाना और फुफ्फुसावरण को घर्षण युक्त रखना। तो इसमें क्या होगा?
ये चीज़ होगा घर्षण युक्त रखना, मतलब ये सारी चीज़ें सही, उपर्युक्त सभी है, है ना। आगे आ जाइए ट्वेंटी वन नंबर, आइए यहाँ देखते हैं। देखिए ट्वेंटी वन क्या कहता है, मनुष्य के शरीर में फेफड़ों की संख्या कितनी होती है? दो होती है कि एक होती है? भाई हर कोई बता लेगा, दो होती है, एक पेयर होती है, पेयर में एक होती है लेकिन नंबर में दो होती है। दायां फेफड़ा कितने पिंडों में बंटा होता है? तो जो दायां फेफड़ा होता है आपका वो कितने पिंड में बटा होता है? तो वो होता है तीन पिंड में बटा होता है दायां फेफड़ा, है ना।
तीन।
आगे देखिए, वायु कोश किन कोशिकाओं से बनती है? स्तंभी उपकला से कि शल्की उपकला से? तो वायु कोश किन कोशिकाओं से बनती है बताइए।
सर यहाँ है बी।
यहाँ पर स्तंभी उपकला से कि शल्की उपकला से? तो यहाँ पर शल्की उपकला से होगा, बी ऑप्शन होगा, है ना। आगे देखिए, मानव शरीर में फेफड़ों के भीतर गैसीय विनिमय से संबंध मुख्य संरचनाएँ होती हैं। द्वितीयक श्वास नली होती है कि वायु कोश होती है? कौन सी होती है इसमें? तो इसमें आपका वायु कोश होती है। अगला, वायुमंडल में श्वसन अंगों द्वारा शुद्ध वायु ग्रहण करना और अशुद्ध वायु को बाहर निकालना, इस प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? श्वास उच्छ्वास प्रक्रिया कहा जाता है, है ना। अगले, अगला आ जाइए, लाल रुधिर अणु ऑक्सीजन का परिवहन निम्नलिखित में से किस रूप में करते हैं? कार्बोनिक अम्ल में, ऑक्सी हीमोग्लोबिन में। तो ऑक्सी हीमोग्लोबिन के रूप में ये करते हैं, है ना। लाल रुधिर अणु ऑक्सीजन का परिवहन ऑक्सी हीमोग्लोबिन के रूप में करते हैं। अच्छा, अब आते हैं ट्वेंटी सेवन पर। स्पाइरोगायरा में अलैंगिक प्रजनन होता है, बताइए जंतुओं के छोटे छोटे टुकड़ों में टूटने से होता है या एक कोश की मतलब एक कोशिका का दो कोशिकाओं में विभाजन से होता है, या जो एक कोशिका का दो कोशिकाओं में विभाजन से होता है, हैं? या जो है पुरानी कोशिका से वयस्क कोशिका के निर्माण से होता है, है ना। पुरानी कोशिका के से वयस्क कोशिकाओं के निर्माण से होता है, कौन सा होगा इसमें बताइए अब इसमें, है ना।
छोटे छोटे टुकड़ों में।
तो इसमें जो है आपका पहला ही ऑप्शन सही है ना। स्पाइरोगायरा में जो अलैंगिक जनन होता है वो किसमें होता है, किसमें होता है भाई? ये होता है छोटे छोटे, हाँ छोटे छोटे टुकड़ों में टूट जाने से वजह से होता है, तंतुओं का, है ना, जंतुओं नहीं तंतुओं का।
छोटे छोटे टुकड़ों में।
आगे निम्नलिखित में से अलैंगिक जनन किसमें होता है? अमीबा में होता है कि ईस्ट में होता है, किसमें अलैंगिक जनन होता है, है ना।
ईस्ट में।
तो इसमें ईस्ट में आपका अलैंगिक जनन होता है। वैसे देखा जाए अलैंगिक जनन तो दोनों में होता है,
अमीबा में दोनों होता है ईस्ट में तो।
है ना। अमीबा में भी नहीं, अमीबा और ईस्ट दोनों में अलैंगिक ही जनन होता है, है ना। तो यहाँ पर दोनों सही होगा, यहाँ पर जो है बोथ होगा, है ना।
हाँ अमीबा में दोनों होता है लैंगिक अलैंगिक दोनों होता है।
अगर ऑप्शन मान लीजिए जैसे चार ऑप्शन रहेगा तो एक ऑप्शन हो सकता है ऐसे दिया गया हो ए और बी, है ना, तो ए और बी पर टिक करना है ना, दो ऑप्शन तो दिया नहीं जाएगा, परेशान ना हो।
सर वो हाँ। हाँ ए लेकिन नहीं दिया गया।
ये तो दो ऑप्शन यहाँ दिया गया केवल ऐसे।
अमीबा में तो दोनों होता है लैंगिक अलैंगिक।
कौन, हाँ दोनों होता है भाई। इसमें देखिए नीचे दी गई सूची में अलैंगिक जनन द्वारा जनन कौन करता है? मलेरिया परजीवी, कुत्ता, हाइड्रा, अमीबा। तो कौन करता है इसमें अलैंगिक जनन द्वारा जनन आपका कौन करता है? तो इसमें आपका जो है देखिए अलैंगिक जनन द्वारा जो जनन, एक तो मलेरिया करता है, हाइड्रा करता है, अमीबा करता है, तीनों करता है, कुत्ता नहीं करता, इसमें लैंगिक जनन होता है। तो मतलब पहला, तीसरा और चौथा कौन से ऑप्शन में? दूसरे ऑप्शन में है, तो यही आपका सही होगा। डन है ना। अगला आ जाइए, हाइड्रा में किस प्रकार का अलैंगिक जनन होता है? तो हाइड्रा में मुकुलन होता है, है ना।
हम्म,
हाइड्रा में कौन सा अलैंगिक जनन होता है आपका? मुकुलन, मुकुलन होता है।
ये दोनों होगा सर।
एक चीज लेकिन और ध्यान देना, हाइड्रा में आपका पुनर्उद्भवन, देखिए हाइड्रा में यहाँ पर पुनर्उद्भवन भी होता है, लेकिन प्रमुख रूप से जो है ये चीज होता है मुकुलन में होता है।
पुनरुद्भव भी होता इसलिए वो मुकुलन।
लेकिन यहाँ पर अगर ऑप्शन के अकॉर्डिंग देखोगे ना, किस प्रकार का अलैंगिक जनन होता है हाइड्रा में, तो मुकुलन, पुनरुद्भवन दोनों अलैंगिक जनन का ही रूप है, तो ए और बी दोनों होगा, है ना। आपका सी वाला ऑप्शन सही है, लेकिन अगर ये नहीं रहेगा तो मुकुलन ही टिक लगाएंगे। अगला आ जाओ, क्योंकि इसमें मुकुलन भी आ गया। एक कोश के पादप क्लेमाइडोमोनास, ये नाम है क्ले, है ना, माइडोमोनास में अलैंगिक जनन किसके द्वारा होता है, है ना। तो यहाँ किसके द्वारा होता है आपका? इसमें होता है चल बीजाणु द्वारा होता है, है ना, चल बीजाणुओं द्वारा होता है। आ जाइए थर्टी टू नंबर देखिएगा, यहाँ थर्टी टू नंबर क्या कह रहा है? मुकुलन द्वारा अलैंगिक जनन निम्नलिखित निम्नलिखित में से किस जंतु में होता है? मुकुलन द्वारा अलैंगिक तो हाइड्रा में होता है। वह लक्षण जो स्पाइरोगायरा और ईस्ट में समान है, है ना, वो क्या है? अलैंगिक जनन होता है, एक कोशिकीय होते हैं, केवल जो है लैंगिक जनन होता है, या जो है बहुकोशिकीय होते हैं। तो इनमें जो है दोनों में अलैंगिक प्रजनन होता है, स्पाइरोगायरा में भी अलैंगिक और जो ईस्ट में भी अलैंगिक प्रजनन या जनन होता है, है ना।
ये दिमागवा कहाँ था चर चर ऑप्शन फालतू था।
अगला आ जाइए, कायिक प्रजनन में नए पादप का निर्माण होता है।
हम्म।
तो कायिक पर एक तो तना से होता है, है ना, जड़ से होता है, पत्तियों फूल से नहीं होता है, तना, जड़ और पत्तियों से होता है, है ना। अगला आ जाइए, निम्नलिखित में से किन पादपों में सामान्यतः कायिक जनन ही संभव होगा? केला, बांस, इलायची और ये सभी। तो देखो बांस, इलायची, केला, इन सब में जो है कायिक जनन ही संभव है।
हम्म।
अगला, लैंगिक जनन के लिए, जनन के लिए आवश्यक है, तो लैंगिक जनन अर्धसूत्री विभाजन द्वारा होता है, है ना।
हम्म।
ये थर्टी सिक्स हो गया। अभी आपका थर्टी सिक्स और है है ना।
अब पूरा पलटते रहिए पूरा पलटते ऐसे नहीं।
आ जाइए, अब आगे चलते हैं, ये आ जाइए, है ना।
हाँ ठीक है।
तो यहाँ पर हम लोग आते हैं थर्टी सेवन नंबर पर, है ना।
ट्वेंटी सिक्स ट्वेंटी सेवन
तो यहाँ पर देखिएगा थर्टी सेवन नंबर, ये कह रहे हैं किसी पुष्पित पादप में लैंगिक जनन के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन से कथन सही है। इसके लिए दो प्रकार की युग्मकों की आवश्यकता होती है। इस जनन में निषेचन एक अनावश्यक घटना है। इस जनन के परिणाम स्वरूप सदैव युग्मनज बनता है और संतति जो एक पूर्वज बनाते हैं। तो बताइए इसमें कौन सा ऑप्शन होना चाहिए आपका। इसमें जो है आपको जरा सा एनालिसिस करिए, क्योंकि यहाँ पर चारों ऑप्शन और नीचे बाकायदा ये भी है आपका, है ना। तो कुछ ऐसे क्वेश्चन जब आते हैं तो भाई ये खतरनाक टाइप के रहते हैं ना, थोड़ा मतलब प्रॉब्लम क्रिएट करते हैं। तो यहाँ पर जो आपका होगा, देखिए इसके लिए दो प्रकार के युग्मनजों की आवश्यकता है, युग्मकों की, हाँ ये सही है पहला। दूसरा तो गलत है क्योंकि अनावश्यक भाई आवश्यक है, है ना। और जो है आ, बात की जाए तीसरा, परिणाम स्वरूप सदैव युग्मनज जाइगोट बनता है, सही है, है ना, क्लियर है ना।
तीसरा इस ये वाला पहला
तो इसमें पहला और तीसरा ही सही है, पहला और तीसरा कौन से ऑप्शन में है, सी वाले में, तो पहला और तीसरा सही। अगला आ जाओ, पुष्पों के लिए निम्नलिखित में से कौन से कथन सही है। पुष्प सदैव द्विलिंगी होते हैं, या लैंगिक जन्य अंग होते हैं, ये पादपों के सभी संघों में उत्पन्न होते हैं। अगला जो है निषेचन के बाद ये फल देते हैं, तो कौन सा होगा, ये घा रहेगा, कौन सा होगा इसमें। अब यहाँ पर आपको फिर एनालिसिस करना है, है ना। तो इसका आपका होगा, देखो पुष्प सदैव द्विलिंगी नहीं एक लिंगी भी होते हैं, तो पहला गलत हो गया। दूसरा जननीय अंग होते हैं, हाँ जनन के लिए अंग होते हैं, इसमें मेल फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट होते हैं, दूसरा सही लग रहा है। तीसरा सभी संघों में होते हैं, गलत है, सिंगल भी होते हैं। तो इसमें जो है आपका दूसरा सही है और निषेचन के बाद फल देते हैं सही, जब तक निषेचन होगा नहीं फल नहीं होगा, मतलब दूसरा और चौथा ऑप्शन सही होगा इसमें, है ना। आगे आते हैं, अगला आ जाइए थर्टी नाइन, पुष्प के वे भाग जो नर और मादा युग्मक यानी जनन कोशिकाएँ उत्पन्न करते हैं वो क्या होते हैं, परागकोश और अंडाशय। भाई बिल्कुल यही ऑप्शन आपको सही होगा, है ना, ए वाला। आ जाइए थर्टी नाइन हो गया। अब आते हैं फोर्टी पर। देखिए फोर्टी नंबर क्या कह रहा है, पुष्प में लैंगिक जनन की घटना का निम्नलिखित में से कौन सा क्रम सही है, बीज, भ्रूण, निषेचन, परागण, पराग परागण, तो इसमें कौन सा होना चाहिए बताइए। या परागण, निषेचन, भ्रूण, बीज, पहले परागण होता है, फिर निषेचन होता है, फिर भ्रूण बनता है, फिर बीज बनता है, यही सही है आपका, बी वाला सही है। अगला जो पुष्पित पादपों में लैंगिक अवस्था का सही क्रम है, पहले युग्मक बनता है, फिर युग्मनज बनता है, फिर भ्रूण बनता है, फिर बीज बनता है।
है ना, यही सही है आपका, ये वाला है ना।
यस
युग्मक युग्मक दो बार दो बार थोड़े ही बनता है, एक ही बार बनता है।
हम्म
आगे आ जाओ। निषेचन के बाद पुष्प का कौन सा भाग फल में बदल जाता है? तो अंडाशय वाला फल में बदल जाता है। अगला, पादपों में युग्म, युग्मक संलयन की अनुपस्थिति में नए पादप का निर्माण हो कहलाता है, है ना। जब युग्मक सं, संलयन ना हो यानी कि निषेचन ना हो तो उस समय जो नए पादप बनते हैं तो उसको क्या कहा जाता है? तो उसको कहते हैं आसंग आसंग जनन, है ना, आसंग युग युग्म जनन। थोड़ा ऑप्शन देख लीजिएगा बुक से, क्योंकि मैं खुद ही कंफ्यूज हूँ। I hope आसंग जनन है, है ना, असंग जनन है। नर में शुक्राणु जनन किन नलिकाओं में होता है? तो भाई किसमें होता है? नर में शुक्राणु जनन किन नलिकाओं में होता है? तो इसमें होता है शुक्र नलिका में होता है। अगला, बाह्य मादा जननांगों को सम्मिलित रूप से कहते हैं, क्या कहते हैं? जघन उत्थान की भग, है ना, बाह्य मादा जननांग को तो यहाँ पर कहते हैं भग कहते हैं। ध्यान देना, ये क्वेश्चन एकदम बिल्कुल नया है, लेकिन क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया है। आगे, कौन मानव में मादा जनन तंत्र का भाग नहीं है? तो शुक्रवाहिनी नहीं है, ये वाला गर्भाशय तो है ही। चलिए अब आते हैं फोर्टी सेवन नंबर पर, है ना। तो भाई एक minute, forty seven, forty seven कहाँ गया? इसमें नहीं है, ये है भाई छोटा सा, है ना, छोटा पैक बड़ा धमाका। आ जाइए फोर्टी सेवन वाले पर। देखिए फोर्टी सेवन कह रहे हैं स्त्री के द्वितीयक मतलब गौण लैंगिक लक्षण हैं। एक तो स्वर का मधुर हो जाना, अंडोत्सर्ग का एवं मासिक चक्र की शुरुआत होना, स्तनों का विकास, तो यहाँ उपरोक्त सभी होगा, है ना। अगला जो नर एवं मादा युग्मक होते हैं तो द्विगुणित होते हैं, टू एन के फॉर्म में होते हैं या टू एक्स के फॉर्म में होते हैं। अंड जनन के फलस्वरूप निर्माण होता है तो किसका निर्माण होता है? युग्मनज का, है ना।
नहीं सर दूसरा
युग्म नहीं नहीं अंड जनन, सॉरी सॉरी, अंड जनन के पश्चात तो अंडाणु, अंडाणु का मतलब ओवम का, है ना।
हाँ हाँ
अगला जो है किस संरचना द्वारा गर्भस्थ भ्रूण जो है माता गर्भस्थ भ्रूण माता से पोषण प्राप्त करता है, तो किसके द्वारा? ऑल के द्वारा कि रुधिर वाहिनी द्वारा?
हाँ हाँ
तो यहाँ ऑल के द्वारा होता है, इसी को प्लेसेंटा कहते हैं, इसी को प्लेसेंटा कहते हैं।
प्लेसेंटा
अगला आ जाओ, निम्नलिखित में से किन जंतुओं में आंतरिक निषेचन होता है? सरीसृप में कि पक्षी में कि मनुष्य में कि इन सभी में? तो इन सब में आ, मादा के फीमेल के अंदर ही फर्टिलाइजेशन होता है, मादा मतलब फीमेल, फीमेल बॉडी के शरीर के अंदर मतलब आंतरिक निषेचन होता है।
इन सब में
आ जाओ फिफ्टी टू नंबर, यहाँ पर मनुष्य में भ्रूण का परिवर्धन होता है किसके? मनुष्य में भ्रूण का परिवर्धन कहाँ पर होता है? तो कहाँ पर होता है ये चीज़ आपका?
गर्भाशय में
गर्भाशय में होता है आपका, इसमें तो होगा नहीं तो गर्भाशय में होता है, इसके थ्रू तो एंटर करता है, है ना, मेल गैमेट।
गर्भाशय में
आगे आ जाइए, कॉपर टी, है ना, कॉपर टी है तो ये कॉपर टी क्या है, मतलब रोग निरोधक है कि गर्भ निरोधक?
टी गर्भ निरोधक
तो ये गर्भ निरोधक है, है ना।
गर्भ
आगे आ जाइए, परिवार नियोजन की अस्थायी विधि नहीं है, वैक्सेटॉमी है कि धैर्य, धैर्य, तो कौन सी, कौन सी विधि नहीं है, है ना।
वैसे
यहाँ पर आपको ऐसे चार ऑप्शन रहेगा, है ना, ऐसे यहाँ पर चार ऑप्शन रहेगा, तो चारों ऑप्शन में से आपका यहाँ पर कौन सा ऑप्शन होगा, वैक्सेटॉमी।
वैसे पहला होगा सर इसमें
जब आप क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तो पूरा मिलेगा। आगे, वे लक्षण जो एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में वंशागत होते हैं कहलाते हैं आनुवंशिक लक्षण कहलाते हैं।
आनुवंशिक लक्षण
आनुवंशिकी शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किस वैज्ञानिक ने किया था? तो किस वैज्ञानिक ने किया था?
बैटसन ने बैट्सन
बेटसन ने कि मेंडल ने? बताइए। आनुवंशिकी शब्द का प्रयोग सबसे पहले मेंडल तो फादर माने जाते हैं, लेकिन बेटसन ने आनुवंशिकी शब्द का प्रयोग सबसे पहले किया था जेनेटिक्स का।
फादर
मेंडल ने अपने आनुवंशिकता के प्रयोग के लिए कौन से पादप को लिया था? मटर पाइसम सैटाइवम को लिया था। भाई सिक्स फिफ्टी एट नंबर देखिए, मटर का पादप किस प्रकार का होता है? तो एक वर्षीय होता है कि द्विवर्षीय होता है?
एक वर्षीय
मटर का पादप जो होता है आपका एक वर्षीय होता है।
एक वर्षीय
मेंडल ने मटर के पादप के कितने विपर्यासी लक्षणों का अध्ययन किया था? तो सात किया था, है ना।
सात
अगला आ जाइए, मटर में बीजों का गोल आकार तथा पीला रंग दोनों होते हैं, कैसे होते हैं? अप्रभावी होते हैं कि संकर होते हैं?
शंकर शंकर
तो होते क्या हैं? संकर होते हैं ना, हाइब्रिड होते हैं। पादप का, पौधों का लंबापन प्रभावी लक्षण, इसका अप्रभावी लक्षण क्या है? तो जब लंबापन प्रभावी लक्षण है तो अप्रभावी लक्षण क्या होगा? गोल बीज होगा कि बौनापन होगा?
बौनापन
तो यहाँ पर बौनापन होगा, है ना। कौन से कारण मेंडल की सफलता के लिए सोचे गए? संतानों का गणनात्मक विश्लेषण प्रस्तुत किया गया था। अपने संकरण में पहले केवल एक ही लक्षण को एक बार में लिया था। तो इन दोनों में से कौन सा होगा?
पीछे देखिए से कुछ
क्या और कोई ऑप्शन है इसमें?
वो नहीं एक सिर्फ़ एक पेज
एक मिनट, हाँ और भी ऑप्शन है। वंशावली अभिलेख रखे थे, ये रिकॉर्ड पूरा रखे थे, हाँ सही है, ये सारा काम यही किए थे, उपरोक्त सभी होगा। अगला आ जाइए, किसी जीव की जीनी संरचना कहलाती है एलीलोमार्फ की जीनोटाइप या जीन प्रारूपिक अनुपात, तो क्या कहलाती है भाई? यहाँ पर वही चीज़ हो जाएगा आपका जीनोटाइप जीन संरचना, जीनोटाइप या जीन प्रारूपिक अनुपात।
जीरो जीनो टाइप
अगला, एक संकर संकर के एफ टू पीढ़ी में शुद्ध एवं संकर लक्षण वाले पौधों का अनुपात क्या होता है?
वन रेशियो
तो यहाँ पे जो है यक्को नहीं, सारा गलत है, है ना। यहाँ पर चारों ऑप्शन इनको लिखना चाहिए। यहाँ एक ऑप्शन है थ्री रेशियो वन, तो थ्री रेशियो वन वाला सही है आपका, मतलब तीन लंबे थे तो एक बौना था आपका, है ना। अब यहाँ वन रेशियो थ्री नहीं, थ्री रेशियो वन होगा, ये चारों ऑप्शन चलो यहाँ हो गया। मटर में एक शुद्ध लंबे पौधे कैपिटल टी कैपिटल टी है ना, एक छोटे पौधे, एक छोटे पौधे स्मॉल टी यहाँ रहेगा, है ना, स्मॉल टी स्मॉल टी के साथ संकरित कराया जाता है तो एफ टू पीढ़ी में शुद्ध लंबे पौधों से छोटे पौधों का अनुपात थ्री रेशियो वन होगा। दोनों का आंसर सेम ही होगा। एफ टू पीढ़ी में ये भी कर, अच्छा एक मिनट एक मिनट एक मिनट भाई, थोड़ा सा गलत हो गया। यहाँ पर कह रहे हैं क्वेश्चन को घुमाएँ, यहाँ कह रहे हैं शुद्ध और संकर लक्षण वाले, है ना, शुद्ध और संकर लक्षण वाले पौधों का अनुपात कितना कितना होता है, है ना।
वन रेशियो वन।
तो शुद्ध और संकर लक्षण वाले पौधों का अनुपात जब लिया गया था तो वन रेशियो वन ही था ना आपका, सॉरी ये चिन्ह नहीं होगा आपका, ये हो गया गलत, ये इसके लिए है, थोड़ा सा मिस्टेक हो गया भाई, है ना।
टिक मत लगाइएगा।
तो इसके लिए क्या होगा, वन रेशियो वन होगा।
वन।
ध्यान देना, अच्छा खासा कन्फ्यूजन वाला है क्वेश्चन ये, वन रेशियो वन है, मैं खुद ही कन्फ्यूज हो गया यार, देखो मतलब यही ना पढ़ाने की वजह से।
सर को भी।
आगे आ जाओ, एक लंबे पौधे कैपिटल टी कैपिटल टी, छोटे पौधे स्मॉल टी स्मॉल टी, है ना, मटर के पादपों के बीच संकरण कराने पर परिणाम स्वरूप संतत में सभी लंबे ऐसे पौधे प्राप्त हुए, क्योंकि हम्म, क्योंकि भाई सिक्सटी सेवन नंबर, हाँ क्योंकि आगे यहाँ पर है, देखो पेज नंबर लिखा गया है, ये ट्वेल्व ये थर्टीन है, है ना।
कौन सा है?
यहाँ बौनापन एक प्रभावी लक्षण है, लंबापन एक प्रभावी लक्षण है। कौन प्रभावी लक्षण है? तो लंबापन एक प्रभावी लक्षण है ना। तो इसका जो है आपका कौन सा ऑप्शन सही होगा? बी वाला सही होगा, समझे ना। अगला देखो, युग्मक बनते समय जीन के जोड़े में से केवल एक जीन युग्मक में प्रवेश करता है, यह सिद्धांत किसका है, है ना। मतलब युग्मक बनते समय जीन के पेयर में से एक ही जीन युग्मक में प्रवेश करता है, है ना। यह सिद्धांत किसका है? पृथक्करण के नियम का है। मेंडल ने तीन नियम दिए थे ना, तो उसी का है।
फिर तो
अगला जो, यदि एक गोल पीला, है ना, R R Y Y capital में है, मटर के बीज के पौधों को पौधों को हरा झुर्रीदार वाले, यहाँ हरा है, ध्यान देना, कहाँ गया हरा, हया नहीं, है नहीं, हरा, है ना, हरा झुर्रीदार वाले, है ना, मटर के बीज, मतलब small R small R small Y small Y, मटर के बीज के पौधों के साथ संकरण कराया जाए तो एफ वन पीढ़ी संतति उत्पन्न होती, कैसे होती है?
पहला रूल है। R R Y R R है वो। कैपिटल स्मॉल are मटर
गोल और पीले की गोल और हरे कैसे होती है यहाँ पर?
गोल पीले गोल गोल और पीले
इसके लिए पूरा एक चार्ट बनवाया गया था। तो यहाँ पर कैसे होते हैं?
गोल और पीले पीले
गोल और पीले होते हैं, है ना। आ जाइए सिक्सटी नाइन, बस इतना ही क्वेश्चन है। हमें पता है आप बोर हो गए होंगे, ट्वेंटी थ्री मिनट का वीडियो जो, कोई बात नहीं। डीएनए में नहीं पाया जाता है, तो डीएनए में राइबोस शर्करा नहीं पाया जाता है, है ना। ये आपका आरएनए में पाया जाता है।
हाँ
हम्म, एक एक मिनट, डीएनए में नहीं पाया जाता है, हाँ सही है, सही है।
सही है सही है।
अगला जो है यहाँ जो आरएनए में कौन सा नाइट्रोजनी क्षारक नहीं होता? यूरेसिल, आरएनए में होता है, थायमिन नहीं होता है, है ना, थायमिन नहीं होता, थायमिन डीएनए में होता है, आरएनए में यूरेसिल होता है, यहाँ थायमिन आंसर होगा।
थायमीन
अमीनो अम्ल को राइबोसोम्स तक पहुँचाने का काम कौन सा आरएनए करता है? तो अमीनो अम्ल को राइबोसोम्स तक पहुँचाने का काम कौन करता है? ट्रांसफर आरएनए, टीआरएनए करता है। जीन पाए जाते हैं, तो जीन कहाँ पाए जाते हैं? तो जीन गुणसूत्रों पर पाए जाते हैं। ये आपका ध्यान दीजिएगा, ये आपके जो ऑप्शनल टाइप के क्वेश्चन हैं जो कि आपका पार्ट थ्री है, तो पार्ट वन पार्ट टू इसके पहले ज़रूर देख लीजिएगा, भले आप पार्ट थ्री ना देखो लेकिन पार्ट वन पार्ट टू और पार्ट थ्री भी देख लीजिएगा। इन तीनों पार्ट से अगर आप कर लेंगे चार पांच क्वेश्चन एकदम पक्का है। तो आज के लिए इतना ही भाई। अगर हाँ समझ में आया हो तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करो, चैनल आपका है, है ना। चलिए फिर आज के लिए इतना ही। So I hope you got it. Okay, thank you for watching this video, see you again.